दोस्तों, अगर आपका account State Bank of India में है तो आपके लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज़ निकल कर आ रही है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में digital currency में एक नया रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो गया है। अगर आपका account State Bank of India में है तो आप जो है digital currency में एक नया रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको लाइव विद प्रूफ दिखाऊंगा कि आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में digital currency में एक नया रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आपको सबसे पहले प्ले स्टोर ओपन कर लेना है, उसमें आपको टाइप करना है e-rupees by SBI। तो आपके सामने यह एप्लीकेशन आ जाएगी, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो यह जो है 25 MB की एप्लीकेशन है, इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों यह इंस्टॉल हो रहा है। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि जैसे मैंने कल की वीडियो में आपको बताया था कि बैंक ऑफ बड़ौदा के डिजिटल ई करेंसी में आप एक नया रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हैं, उसमें मैंने रजिस्ट्रेशन करके complete process आपको बताया हूं। अगर आप मेरी वह वीडियो नहीं देखी हैं तो आप जो है बैंक ऑफ बड़ौदा में digital currency में कैसे रजिस्ट्रेशन किया जाता है उसका वीडियो मेरे चैनल पर आपको मिल जाएगी। तो जैसे ये इंस्टॉल हो गया है तो चलिए मैं इसको यहीं से ओपन कर दे रहा हूँ। ओपन करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। आपको यहाँ पे इंटर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ से आपको कुछ परमिशन मांगेगा तो आपको यहाँ पे अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद में यहाँ से आपको कुछ टर्म एंड कंडीशन आई, आपको यहाँ पे इसको एक्सेप्ट कर लेना है। एक्सेप्ट करने के बाद में इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। आपको यहाँ पे स्टार रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर बोला जाएगा कि आपको अपना सिम को सिलेक्ट कर लेना जो आपके स्टेट बैंक के अकाउंट में लिंक है। और तो जैसे मेरा यही सिम है, मेरे स्टेट बैंक के अकाउंट में लिंक है और यही सिम मेरे इस फ़ोन में है, तो मैं इस सिम के ऊपर टिक करूँगा और यहाँ पे वेरीफाई सिम वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे सिम वेरिफिकेशन प्रोसेसिंग में भी चालू है, कुछ सेकंड आपको यहाँ पे वेट कर लेना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं your SIM card has been successfully verified हो गया है। कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपके सामने बोला जाएगा कि आपको इस एप्लीकेशन में एक लॉक लगाना है। जैसे आप पिन लगा सकते हैं, पैटर्न लॉक लगा सकते हैं या तो फिंगरप्रिंट लगा सकते हैं। तो यहाँ पर आपको सेट ऐप पिन इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं बायोमेट्रिक से लगाने वाला हूँ, तो मैं अपने फ़ोन में फिंगरप्रिंट लगा लेता हूँ। लगाने के बाद में यहाँ पर आपको अपना नाम इंटर करना होगा, लेकिन जैसे कि दोस्तों मैंने इसमें एक बार ट्राई किया था तो मेरा हुआ नहीं था रजिस्ट्रेशन, तो मैं फिर से ट्राई कर रहा हूँ। तो यहाँ पर मेरा नाम देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको अपना नाम इंटर करने का ज़रूरत पड़ेगा, तो अपना नाम इंटर कर देना जो आपके बैंक अकाउंट में नाम है। जैसे मेरा नाम आ गया है तो मैं इस पर टिक करूँगा, यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करूँगा। तो इसके बाद दोस्तों मैंने जैसे आपको बताया कि मैंने इसमें एक बार रजिस्ट्रेशन करने का कोशिश किया था, तो यहाँ पे मैंने पिन वगैरह बना लिया था। तो यहाँ पे हमको फिर से रिकवरी विथ पिन का ऑप्शन आया है कि मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा। आपको यहाँ पे क्रिएट पिन का ऑप्शन आएगा, तो जो आगे मैं आपको बताऊँगा। तो मैं यहाँ पे रिकवर विथ पिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करूँगा।
उसके बाद जो मैंने पिन बनाया था पहले, वह पिन मैं यहाँ पे इंटर कर देता हूँ। पिन इंटर करने के बाद में यहाँ पे राइट डन के ऊपर क्लिक करेंगे तो जब आप पहली बार आएंगे तो आपके सामने यहाँ पे क्रिएट your wallet pin बनाने का ऑप्शन आएगा। तो आपको दोनों में 6 डिजिट का पिन बना लेना है। तो चलिए मैं दोनों में एक 6 डिजिट का एक न्यू पिन बना लेता हूँ। यहाँ पर 6 डिजिट का पिन बनाने के बाद में उसके बाद आपको यहाँ पे राइट डन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं your wallet has been recovery successful, यानी कि आपका पिन जो है रिकवर हो गया, फिर से आप नया पिन बना लिए हैं। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर link State Bank of India account का ऑप्शन आएगा, आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर हमारा नाम, हमारा मोबाइल नंबर हमको देखने को मिल गया है, लेकिन यहाँ पे कुछ एरर मैसेज शो हो रहा है और आप यहाँ पे देख सकते हैं sorry you are not eligible for a full KYC wallet, इस तरह का एरर हमको देखने को मिल जा रहा है। अगर मैं यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ तो हमको एक अलर्ट शो हो रहा है, please complete the KYC to use your wallet, इस तरह का अलर्ट शो हो रहा है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि शायद यह नया रजिस्ट्रेशन में अभी इस तरह का कुछ प्रॉब्लम चल रही है, इसके लिए एरर हमको देखने को मिल जा रहा है। लेकिन यहाँ पे मैंने फोर्थ स्टेप को कंप्लीट कर लिया, 1 स्टेप बाकी है। और 1 स्टेप में दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आपको अपने डेबिट कार्ड के डिटेल्स देनी होगी, जिसमें आपको KYC verification कराना होगा। आपको अपने डेबिट कार्ड का लास्ट का सीरीज और एक्सपायरी मंथ ईयर देना होगा। तो आप जो है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के digital currency में सक्सेसफुल रजिस्टर कर पाएंगे। लेकिन मैं तो यहाँ पे रजिस्टर नहीं कर पा रहा हूँ, लेकिन इस वीडियो को मैं अपलोड कर दूंगा जिससे कि आपको पता चल सके कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में digital currency में एक नया रजिस्ट्रेशन हो रहा है। तो शायद यह कोई टेक्निकल इशू होगा, इसके लिए हमारे सामने इस तरह का मैसेज शो हो रहा है। तो I hope दोस्तों वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने साथ शेयर कर दीजिए चैनल।